Consipation होने के बहुत सारे कारण हो सकता हैं हो सकता है आपको इनमें से किसी एक कारण की वज़े से हो और उनमें मुख्य कारण जो है वो इस प्रकार से हो सकता है कि आपके जो iंटस्टाइन्स है उनका parastatic जो movement होता है वो किसी कारण वश्कम हो गया हो दूसरा हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा गरिस्ट और मसालेदार यानि बहुत ज़्यादा तलाबुना भोजन करते हो भोजन में किसी प्रकार के फाइबर की कमी रखते हो या बहुत कम मातरा में पानी पीते हो बहुत जादा माददक पधारतों का शराब का आप सेवन करते हों परिश्रम बिलकुल नहीं करते हों विलासिता पून जीवन व्यतीत करते हों और जब भी आपको जब मल विसरजन की इच्छा बन रही हो और आप जा नहीं पाते हैं आप उस मल को काफी देड़ तक रोक लेत है तो भी वो कॉनस्टिंपेशन का बहुत बड़ा कारण बदता है बहुत ज्यादा भह रहता हो खुरोध रहता हो हमेशा आप चिन्त हमी दुह ुख मे रहते हों आप को को किसी प्रकार की कोई डप्रेशन हो जाता हो, एंग्साइटी नहीं करते हो और ihan को फीकल मेटल् दुख में रहते हो, आपको कोई किसी प्रकार की कोई depression हो जाता हो, anxiety हो जाती हो और आप उसकी वज़े से कोई drugs, medicines खाते हो वो भी constipation का बहुत बड़ा कारण बनता है आप proper food intake नहीं करते हो आप एह परियाप्त मातरा में भोजन करते हो जिससे fecal metal जादा नहीं बनता हो हो सकता है कि आपने कोई operation करा रखा हो और उसकी वज़े से भी आपको काफी समय के बाद जो है आतों में अवरोध उत्पन हो जाता है और आपका constipation का कारण बन सकता है कभी कभी क्या होता है कि जो बवासीर में मल त्याक के समय अतिदिक दर्द होने लगता है तो फिर आप उस दर्द की वज़े से मल को रोख कर रखने की इच्छा बनाए रखते हैं समय पे नहीं जा पाते हैं तो वो constipation का कारण बन जाता है आप लंबे समय के लिए कोई antacit खाते हों आप हाई ब्लाड पेशर्स के लिए हाई ब्लाड शुगर के लिए या कोई अफीम से बनी दवाओं का प्रयोग करते आ रहे हों आप बहुत जादा ओल्ड देस के हो गए हों व्रद्दा वस्ता में भी जो हैं इंटस्टाइनल मॉमेंट्स कम हो जाते हैं और बहुत जादा मातरा में आप कपस को दूर करने के लिए बहुत लंबे समय से कोई लग्जेटिव परगेटिव उप्योग कर रहे हैं तो वो आपकी बोडी में रजिस्टेंस हो जाते हैं और वो काम नहीं करते हैं और एक समय के बाद वही आपको जो कपस को दूर करने वाली दवाएं थी वही आपको कपस करने वाली दवाएं बन जाती हैं कॉंस्टिपेशन होने पर क्या लक्षन दिखाए देते हैं यानि इसके क्या साइन और सिम्टम्स हैं हो सकता है कि भूग ना लगना पेट में भारी पन महसूस करना रहना दुर्गंद युक्त अपान वायू का निकलते रहना पेट में गैस का बनना चाती में जलन का महसूस होना या फिर कोई आपको स्वांस संबंदी रोगों के लक्षनों का तिवर हो जाना ये ऐसे आपको लक्षन महसूस हो सकते हैं और इसके बाद फिर इसकी रोग की जो है कॉम्प्लिकेशन भी हो सकते हैं जिसमें आपको पाइल्स बन सकता है फिश्चुला इनैनो बन सकता है या आपका प्रॉलेप्स ऑफ रेक्टम हो सकता है और जब कभी भी आप मल त्याग करने जाएंगे तो आपको जोर लगाना पड़ता है और उसके बाद हो सकता है कि उस इस्तती में आपको कोई इगवाइनल लर्णिया हो सकता है या कोई मायो काल्डे रेंफॉक्शन भी हो सकता है या आपकी जो बड़ी आहात है वो कठोर हो सकती है आप इसके जाज करवाने के लिए इन्वेस्टिकेशन कराने के लिए बेरियम एनीमा करवा सकता है प्रॉक्टोस्कॉपी करवा सकता है सिग्मोइडोस्कॉपी करा सकता है या फिर किसी के दोरा गुदादोर में अंगली डाल कर भी आप जाज करा सकते हैं